आप देख रहे हैं BHBC News.
नमस्कार, स्वागत है आपका। मेरा नाम है विपिन बेबाक। बात राजस्थान के जादूगर की, यानी कि राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की। अशोक गहलोत ने अपने बयान से यू टर्न लिया है। उन्होंने पिछले दिनों कहा था कि वे राजनीति के रिटायरमेंट के बाद राजनीति की क्लासें लेंगे। इसके बाद उनके रिटायरमेंट को लेकर कयास लगाए जा रहे थे। वहीं अब उन्होंने कहा है कि अभी वे राजनीति से रिटायरमेंट नहीं लेने वाले हैं, यानी कि यू टर्न। ऐसे में एक बार फिर से राजस्थान की राजनीति में हलचल तेज हो गई है। उधर सचिन पायलट पूरी तरह से शांत हैं, उनके समर्थक भी कुछ नहीं बोल रहे हैं। वहीं 23 जनवरी से विधानसभा का सत्र शुरू होने जा रहा है। इससे पहले कांग्रेस विधायकों के इस्तीफे वापस लिए जाने की खबर ने पूरी राजनीति में हलचल तेज कर दी है। इसके कई मायने निकाले जा रहे हैं। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने आखिर ये बयान क्यों दिया? जब गहलोत ने खुद रिटायरमेंट की बात कर ही दी थी तो अचानक से अब ये बयान क्यों दिया है? क्या अभी कांग्रेस में एक बार फिर से किसी बगावत के संकेत मिल रहे हैं या आला कमान की तरफ से अशोक गहलोत को राहत मिली है? भारत जोड़ो यात्रा के जाने के बाद से अशोक गहलोत के समर्थक उत्साहित हैं। वहीं हर दिन अब गहलोत की तरफ से कुछ नए बयान आ रहे हैं। इसके पीछे भी बड़ी रणनीति दिखती है। पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट की खामोशी बहुत कुछ कह रही है। आखिर उनके समर्थक भी क्यों अचानक से शांत हैं? राजनीतिक गलियारों में चर्चा है कि इधर बीच जब विधायक इस्तीफे वापस लिए तब भी पायलट और उनके लोगों ने कुछ बयान नहीं दिया। तो क्या सब कुछ पहले से प्लांट है या इसके कुछ और नए मायने निकाले जा रहे हैं? अब सूत्रों का कहना है कि पायलट गुट भी अपनी प्लानिंग करने में लगा है। अब उनकी क्या प्लानिंग हो सकती है ये तो आने वाला वक्त ही तय करेगा। अभी के लिए सिर्फ इतना ही। नमस्कार।
रोज की ताज़ा खबरें सुनने के लिए सब्सक्राइब करें BHBC news channel. साथ ही रोज के नोटिफिकेशन जानने के लिए दबाएं बेल आइकन। साथ ही हमें अपनी राय देने के लिए हमारी वीडियो पर कमेंट करके बताएं और वीडियोस को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।